नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर आप सभी लोगों का आपके अपने YouTube channel सत्य सनातन धर्म में। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन का बटन ऑन करके रखिएगा। तो आज स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर नए एपिसोड में, और मैं आज आपको बताऊंगा कि ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुंडली में कब बनता है गजकेसरी योग, गजकेसरी योग होता क्या है, और व्यक्ति के जीवन में अगर उसकी कुंडली में, उसके कुंडली चार्ट में अगर गजकेसरी योग बना हुआ है तो व्यक्ति के जीवन में उसके क्या प्रभाव होंगे, व्यक्ति को जीवन में उसके क्या लाभ देखने को मिलेंगे। आप सभी लोगों के सामने बोर्ड पे एक चार्ट दिखाई दे रहा है। गजकेसरी योग, गजकेसरी योग का निर्माण कब होता है? सबसे पहले गजकेसरी योग का निर्माण कुंडली में बृहस्पति और चंद्रमा के कारण होता है। बृहस्पति और चंद्रमा अगर केंद्र में हो, एक साथ बैठे हो या कुंडली के किसी घर में हो, वो एक साथ बैठे हो या अपने से चौथा, दसवां या सातवें से सातवें का संबंध बनाते हो तो कुंडली में गजकेसरी योग का निर्माण होता है। लेकिन ये सबसे ज्यादा प्रभावशाली कब होता है? जब कुंडली में ये योग आपके केंद्र में बने। केंद्र का मतलब क्या हुआ? एक, चार, सात और दस। यहां पे चार नंबर लिखा है तो ये मत समझिए कि मैं एक क्यों कह रहा हूं, ये फोर्थ, ये चार राशि है, ये राशि यहाँ पे चार नंबर लिखा हुआ है, लेकिन ये हाउस फर्स्ट है तो मैं हाउस की बात कर रहा हूं। एक, चार, सात, दस, अगर इसके बीच में यानी केंद्र में अगर चंद्रमा और बृहस्पति का ये संबंध बनता है तो ये जो प्रभाव होता है, ये जो गज केसरी योग होता है, ये बहुत ही उत्तम होता है और इसका सर्वश्रेष्ठ लाभ व्यक्ति को जीवन में देखने को मिलता है। वैसे तो कुंडली में यह योग कहीं भी बन सकता है, एक साथ बैठे हो या चौथे, दसवें या सातवें से सातवें का संबंध होता है तो गज केसरी योग का निर्माण होगा। लेकिन अगर ये केंद्र के अलावा अन्य किसी घरों में बनता है या अन्य किसी घरों से किसी राशि से बनता है तो कुछ प्रभाव में कमी देखने को मिलती है, लेकिन फिर भी उसका लाभ व्यक्ति के जीवन में जरूर मिलता है। अब मैं बात करता हूं कि लगभग कितने लोगों की कुंडलियों में गज केसरी योग पाया जाता है। अगर अनुमानित सौ लोगों की कुंडली में मैं बात करूं तो लगभग दस लोगों की कुंडली में ही गज केसरी योग का निर्माण होता है। सौ में लगभग दस लोगों की कुंडली में ही गज केसरी योग का निर्माण होता है और इसमें से लगभग एक से दो लोगों को ही इसका संपूर्ण लाभ देखने को मिलता है। जीवन में लगभग एक से दो लोगों को संपूर्ण लाभ देखने को मिलता है। ऐसा क्यों होता है? दस लोगों की कुंडली में गज केसरी योग का निर्माण हुआ और संपूर्ण लाभ एक दो लोगों को ही क्यों मिलता है? उसका कारण यह है कि कहीं ना कहीं अगर आपकी कुंडली में बृहस्पति चंद्रमा का अंश बल कम हुआ या वो जिस राशि में बैठे हैं, जिस हाउस में बैठे हैं, वहां पे उनकी बल कम हुआ या वो नीच के हुए, तो कहीं ना कहीं उस प्रभाव में कमी देखने को मिलता ही मिलता है। कहीं पापक ग्रह से पीड़ित हैं तो कहीं ना कहीं उनके प्रभाव में कमी देखने को मिलता है। अगर ये सब कुछ सही है, पापक ग्रह से पीड़ित नहीं है, अपने हाउस में बैठे हैं, अपने मित्र राशि में बैठे हैं, सातवें से सातवें का संबंध है, या अगर एक साथ होके केंद्र में बैठते हैं, तो ऐसे एक दो लोगों की ही चार्ट में ये योग होता है कि वो पापक ग्रह से पीड़ित ना हो, वह किसी अन्य नीच के हाउस में ना बैठे हो, छह आठ बारह में ना बैठा हो, और उनके अंश बल, अंश बल का मतलब है कि अगर वो जीरो से पांच अंश के हैं तो वो बलहीन है, वो कहीं ना कहीं आपको प्रॉफिट कम देगा। लेकिन अगर वह दस से बीस अंश के बीच में है तो संपूर्ण लाभ आपको देखने को मिल सकता है। लेकिन अगर यह जीरो से दस के बीच में है, यानी सात आठ नौ दस है, तो लगभग फिफ्टी परसेंट सिक्सटी परसेंट आपको लाभ देखने को मिलता है। अब मैं आपको बता सकता हूं कि गज केसरी योग अगर व्यक्ति के जीवन में है तो उसको लाभ क्या होता है। सबसे बड़ी बात, गज केसरी योग बनता है बृहस्पति और चंद्रमा के कारण। बृहस्पति और चंद्रमा के कारण कुंडली में इस योग का निर्माण होता है। अब बृहस्पति क्या है? ये ज्ञान का कारक है और चंद्रमा मन। अब बताइए, अगर मन और ज्ञान एक साथ संबंध बनाए तो क्या होगा? मन और ज्ञान अगर एक साथ संबंध बना ले तो व्यक्ति अपने जीवन में वह सब कुछ हासिल कर सकता है, वो भी किससे? अपनी बुद्धि से, अपने विवेक से वह सब कुछ हासिल करने वाला होगा। ज्यादातर देखा गया है कि गज केसरी योग वाले जातक शुरुआत में बहुत परिश्रम करते हैं अपने जीवन में, लेकिन बाद में वो सब कुछ हासिल कर लेते हैं जिसकी वो कल्पना भी नहीं किए होते हैं। जब ज्ञान और मन का संबंध होता है तो व्यक्ति असंभव काम को भी संभव होता है उसके जीवन में। वह सोचता है कि यह कार्य नहीं हो सकता है, लेकिन फिर भी उसके जीवन में वह काम संपूर्ण होता है जिसके लिए वो प्रयासरत रहता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में धन, वाहन, घर, सुख सुविधा उसकी सोच से ज्यादा होता है, यानी घर, गाड़ी, सुख सुविधाएं एक से ज्यादा होता है, कार्य क्षेत्र में एक से ज्यादा काम करने वाला होता है। एक चीज और, राजा के समान जीवन जीने वाला होता है या राजा से प्रिय माना जाता है ऐसा व्यक्ति जिसकी कुंडली में गज केसरी योग का निर्माण होता है। जो जातक की कुंडली में गज केसरी योग का निर्माण होता है, जीवन पर्यंत मां लक्ष्मी की कृपा ऐसे व्यक्ति के जीवन में हमेशा बनी रहती है। धन की कमी कभी नहीं रहती, कोई काम धन के कारण नहीं रुकने वाला है। व्यक्ति हमेशा वो सब कुछ हासिल करता है जो वो सोचता है। आज नहीं तो कल, अगर व्यक्ति ने सोचा कि मुझे ये करना है तो आज नहीं तो कल ये गज केसरी योग व्यक्ति के जीवन में वह काम करवाएगा जो वो सोच के रखा है वो जरूर संपूर्ण होगा। और व्यक्ति शुरुआत में तो परिश्रम करता है, लेकिन अपने जीवन काल में वो सब कुछ हासिल करता है, वो उतनी ऊंचाइयों तक जाता है, मान सम्मान यश वृद्धि सब कुछ मिलता है। अगर राजनीतिक क्षेत्र में है तो जरूर सफलता मिलती है और वो काफी ज्यादा लोकप्रिय व्यक्ति हो जाता है। अब मैं बात करूंगा कि गज केसरी योग किस लग्न चार्ट की कुंडली में बनता है या किस राशि में गज केसरी योग का संपूर्ण लाभ व्यक्ति को जीवन में देखने को मिलता है। तो आपके सामने ये लिस्ट है, लगभग मेष, वृश्चिक, कर्क, सिंह, धनु और मीन, ऐसे छह लग्न हैं, छह राशियां हैं जिसमें आपको गज केसरी योग का निर्माण होते हुए देखने को मिलता है। अब मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि संपूर्ण लाभ देखने को मिलता है तो ये केंद्र में बनना चाहिए। अगर ये केंद्र से त्रिकोण का संबंध बना के भी बनता है तो लगभग 80% का लाभ देखने को मिलता है। लेकिन अगर कहीं ना कहीं वह दो, तीन या छह, आठ, बारह के संबंध से बनता है तो कहीं ना कहीं उसके प्रभाव में कमी हो जाती है, और अगर कहीं पापग्रस्त दृष्टि है तो कहीं ना कहीं उसके प्रभाव में और कमी देखने को मिलता है। यही कारण है कि लगभग सौ लोगों की कुंडलियों में दस लोगों में तो बनता है, लेकिन प्रॉफिट जो संपूर्ण है ना वो एक से दो लोगों की कुंडलियों में ही देखने को मिलता है। तो चलिए आज के एपिसोड में मैंने आप सभी लोगों को बताया कि gajkesariyog kya hota hai. तो आप भी अपनी कुंडलियों को खोलिए और देखिए क्या आपकी कुंडली में भी है गज केसरी योग। अगर गज केसरी योग है और उसका संपूर्ण लाभ नहीं मिलता आपको, तो आप अपना कुंडली विश्लेषण जरूर कराइए। जो भी समस्याएं हैं उससे संबंधित आप टिप्स लीजिए, उपाय करिए और अपने जीवन में अगर आपके गज केसरी योग का निर्माण आपकी कुंडली में होता है तो आने वाले कल में कहीं ना कहीं आपकी जीवन में अगर वो महादशा आने वाली है, अंश बल अच्छा है और पापक ग्रह से अगर वो ग्रह पीड़ित नहीं है तो जरूर आपको इस राजयोग का निर्माण आपके जीवन में देखने को मिलेगा। और बहुत ही योगकारक राजयोग माना जाता है। जो भी राजयोग है उसमें सर्वश्रेष्ठ राजयोग की मैं बात करूं तो वो गज केसरी राजयोग है। तो चलिए आज के एपिसोड में मैंने आप सभी लोगों को बताया कि gajkesariyog kya hota hai. तो मैं एक बार फिर बोलूंगा कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करिए। अब मिलेंगे आप सभी लोगों के साथ एक नए एपिसोड में, तब तक के लिए धन्यवाद।